नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Technical Ayush में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप iphone 13 में Apple Id kaise bana सकते हैं। जैसे कि आप iphone 13 परचेज करते हैं या फिर आपके पास कोई भी आईफोन हो, मैं आपको iphone 13 में बताऊंगा, आप किसी भी आईफोन में Apple Id बना सकते हैं। तो सिंपली आपको सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउज़र या फिर अपने सफारी ब्राउज़र में चले जाना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं अपने सफारी ब्राउज़र में आ चुका हूँ। फिर आपको यहाँ पे गूगल पे सिंपली चले जाना है और आपको यहाँ पे आई क्लाउड या फिर Apple Id आप आई क्लाउड लिख के यहाँ पे आप सर्च कर लीजिएगा। जैसे कि आई क्लाउड लॉगिन आप लिख के सर्च करिएगा। फिर जैसे ही सर्च हो जाएगा तो सबसे पहले आपको जो ऊपर वेबसाइट दिखेगा आपको वहाँ पे चला जाना है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे आप डायरेक्टली यहाँ पे आप आ जाएंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप यहाँ से भी Apple Id बना सकते हैं और एक स्टेप मैं आपको बता देता हूँ जिससे आप वहाँ से भी Apple Id बना सकते हैं। आप यहाँ पे सेटिंग्स में जाके आप यहाँ पे क्लिक करके भी Apple Id बना सकते हैं। अगर इस स्टेप से आप Apple Id बनाना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको, इसमें मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखा है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके वो भी देख सकते हैं। लेकिन सफारी ब्राउज़र से बनाने में आपको बहुत सारा फ़ायदा हो जाता है। तो देखिए जैसे आप ओपन करेंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आपको नज़र आएगा। तब नीचे देखेंगे तो आपको नीचे यहाँ create apple id देखने को मिलेगा नीचे, तो आपको create apple id पे सिंपली क्लिक कर देना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे आपको आपका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम और आप यहाँ पे किस कंट्री के हैं और डेट ऑफ बर्थ और आप यहाँ पे सारी चीज़ आपको मांगी जाती है। आप फ़ोन नंबर भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आप Email ID से भी बना सकते हैं और फ़ोन नंबर आप डाल सकते हैं, चाहे तो नहीं भी डाल सकते हैं। फ़ोन नंबर डालना अनिवार्य होता है अगर आप सफारी ब्राउज़र से बनाते हैं तो। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मुझे बिना सफारी ब्राउज़र के बनाना है तो आप यहाँ पे जाइएगा, यहाँ से भी आप बिना सफारी ब्राउज़र के भी, मतलब बिना फ़ोन नंबर के भी आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे सिर्फ आपको Email ID से ही बन जाएगा। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको सफारी ब्राउज़र बताता हूँ। सबसे पहले आपको अपना नाम डाल देना है, आपका जो भी नाम है। तो चलिए यहाँ पे हम अपना नाम यहाँ पे फिलअप कर देते हैं। फिर आपको यहाँ पे कंट्री आपको अपना सेलेक्ट कर लेना, आप जिस भी कंट्री के हैं वो यहाँ पे आपको टाइप कर लेना है सर्च करके। तो हम इंडिया के हैं तो इंडिया सेलेक्ट करेंगे और आपको अपना डेट ऑफ बर्थ, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको दोस्तों एक Email ID डालनी है। Email ID वहीं डालिएगा जो आपके पास हो। Email ID बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है जैसा कि आप जानते हैं। तो Email ID से कभी-कभी आप फॉरगेट पासवर्ड भी आप कर सकते हैं। तो जैसा आप देख सकते हैं मैंने सारी डिटेल यहाँ पे फिलअप कर दी है। और आपको दोस्तों यहाँ पे एक पासवर्ड बनाने के लिए बोला जा रहा है, तो आपको यहाँ पे पासवर्ड बहुत ही सिंपली, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको 8 अंक के ऊपर का पासवर्ड रखना है। और आपका पासवर्ड जो है वो अपर लेटर, मतलब जैसे कि आपका मान लीजिए नाम Technical Ayush है, आयुष है, या फिर मान लीजिए आपका नाम राहुल है, तो आपको कैपिटल आर और अपना पूरा नाम लिखना है। और आपके पासवर्ड में कोई कैपिटल मतलब मोबाइल नंबर या फिर कोई अंक ज़रूर होना चाहिए। और उसके बाद आपको कोई स्पेशल करेक्टर, जैसा कि स्पेशल करेक्टर में आप देख सकते हैं, चाहे किसी चीज़ का साइन या फिर एट द रेट, ये सब सारी चीज़ें आप लगा सकते हैं पासवर्ड में। फिर आपको कंफर्म पासवर्ड करना है, फिर आपका कंट्री सेलेक्ट करना है। तो चलिए पहले हम यहाँ पे पासवर्ड को सेलेक्ट कर लेते हैं अच्छे से।
दोस्तों मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं आपको कैप्चा कोड डालना होगा। कैप्चा कोड डालने के बाद आपको डन पे क्लिक करना है। नीचे आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन पे सिंपली क्लिक कर देना है। दोस्तों ये बहुत ही सिंपल स्टेप है Apple Id बनाने का। तो यहाँ से आप कंटिन्यू करते हैं तो आप देख सकते हैं आपके जो Email ID है, जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे Email ID पे छः अंक का कोड गया होगा। तो देखिए कोड भी यहाँ पे Email ID का कोड ओटीपी मतलब होता है छः अंक का। तो ओटीपी देखिए मेरा आ चुका है, तो मैं इसको यहाँ पे सिंपली डाल लूँगा। तो जैसे ही ओटीपी आप डालते हैं आपका ये वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप सिंपली अपने iphone 13 में Apple ID बना सकते हैं। दोस्तों आप चाहते हैं कि और आप जो मोबाइल नंबर दे रहे हैं दोस्तों मोबाइल नंबर पे भी ओटीपी आएगा, तो मोबाइल नंबर वाला ओटीपी भी आपको सिंपली यहाँ पे डालना है और सिंपली आपको नेक्स्ट पे ये क्लिक कर देना है। तो आपका जो Apple ID है वो क्रिएट होकर यहाँ पे तैयार हो जाएगा और जो भी टर्म कंडीशन है इसको आपको एग्री कर लेना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसको मैंने यहाँ पे एग्री कर लिया और ये मेरा Apple ID सिंपली यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। जैसे ही क्रिएट होगा आपको अपने सेटिंग्स में आना है और जब आप पहली बार इसको खोलेंगे तो आपको यहाँ पे साइन इन करने के लिए देगा, देगा। तो आपको सिंपली साइन इन में जाके अपना Apple ID, Apple ID में आप अपना जीमेल आईडी भी डाल सकते हैं और अपना पासवर्ड, नहीं तो आप अपने मोबाइल नंबर के आगे 91 लगा के अपना Apple ID लिख लीजिएगा। तो और उसके बाद पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लीजिएगा। ये सिंपल स्टेप था। अगर आप सेटिंग्स में आके Apple ID बनाना चाहते हैं तो इसका वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके उसको देख के सिंपली आप बना सकते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप हमारे चैनल में अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए आईफोन से रिलेटेड वीडियो के लिए।